दिल्ली में कोरुना का बढ़ता कहर और यहां के अस्पतालों की बदहाली देखकर अब दिल्ली वाले अपने सुरक्षा अपने हाथ वाली काहवत पर अमल करते दिख रहे हैं संकट की इस घडी में अस्पतालों पल निर्भर ना होना पड़ी इसके लिए यहां की रेजिडेंट वेलफियर सोसाइटियां फोकता इंधजाम करने में जुट गई हैं दिल्ली के रेजिडेंट वेलफेर एसोसियेशन ग्रूप हाउसिंग सोसाइटियां संकट के समय आगे आने लगी हैं वे कोरोना मरीजों के लिए अपने सोसाइटियों कोलोनियों में ऑक्सिजन सुविधा से लैस क्वारंटीन कम रीक्रियेशन सेंटर खोल कर अस्पतालों को आईना दिखा रही हैं रोहिणी की न्यू सरस्वती को आपरेटिब ग्रूप हाउसिंग सोसाइटि ने ऐसा ही एक वातानो कुलित ओक्सिजन सुविधा से लैस क्वारंटीन कम रीक्रियेशन सेंटर तयार किया है कोरोना पेशेंट के लिए तयार किये गए इस वातानो कुलित क्वारंटीन कम रीक्रियेशन सेंटर में 6 बेड, 2 ओक्सिजन सिलिंडर, ओक्सिजन मीटर, बीपी मशीन, शुगर मशीन के साथ सभी प्रकार की एमलजेंसी में काम आने वाले जरूरी दबाईयां रखी गई ह साथ में नहाने के साथ शौचाले का भी पूरा प्रवंद किया गया है, गरम पाने के लिए भी बड़ी मशीन लगाई गई है, साफ सफाई का भी विशेश प्रवंद किया गया है, इस क्वारंटीन कम रीक्रियेशन सेंटर को खोलने के लिए स्थानिय प्रशासन से मंज़ को माइल सिम्टम्स होते हैं वो यहां पर खुद को कॉरिंटीन कर सकता है और यह कॉरिंटीन सेंटर है बाकाइदा जो पूरी गाइडलाइन से उसको फॉलो करते हुए बनाया गया है जो तमाम सुविधाय है उसका इंतिजाम किया गया है वाटर डिस्पेंसर यहां पर लगा दिल्ली के कोविड अस्पताल उसी को भरती करते हैं जिसके पास कोविड पॉजिटिव का रिपोर्ट होता है कोविड का टेस्ट हो नहीं रहा है नॉन कोविड अस्पताल सिफारिश और हो हल्ले के बाद फ्लू सेंटर पर कोविट का टेस्ट कर लेती हैं लेकिन भरती तब तक नहीं करते जब तक रिपोर्ट नहीं आ जाए और मैंने सोसाइटी की डॉक्टर से डिसकस किया कि अब क्या करना है उन्होंने सबने मुझे एक ही गार्डन जी कि गॉर्रमेंट का जो सिस्टम है और अभी भी कोलापस हो चुकता है या हो चुका है अब अपनी त्यारी खुट करो ऐसे में इस तरह के कॉरेंटीन सेंटर बनाने का मकसद यही है कि अगर किसी स्थानी नागरी को कोरोना की वज़़े से कॉरेंटीन होना पड़े तो उसे स्थानी अस्तर पर ही ये सुविदा मिल जाए दिल्ली में 1700 ऐसी सोसाइटिया है अगर सभी इस तरह का इंतजाम करें तो लोगों को कॉरेंटीन सेंटर के लिए भटकना नहीं पड़ेगा